हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे चैनल StUdYpOiNt पे। तो अपनी Current Affairs की सीरीज़ में मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आई हूँ। तो अपनी आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अगस्त महीने के सेकंड वीक के Current Affairs. आपको पता ही है Current Affairs आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने आज की वीडियो। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष को तीन वर्ष का सेवा विस्तार दिया गया है। उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है रेखा शर्मा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या करने की घोषणा की है? तो उन्होंने की है इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार करने की घोषणा। अमेरिका की किस महिला धावक ने टोक्यो ओलंपिक में 400 मीटर दौड़ में कांस्य पदक जीत लिया है? ओलंपिक में अब वे 10 मेडल जीतने वाली पहली महिला धावक बन गई हैं। तो उनका नाम है एलिसन फेलिक्स। फोर्ब्स की रियल टाइम बिलियनर्स सूची में जेफ बेजोस एवं एलन मस्क को पीछे छोड़कर कौन दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं? तो वो बन गए हैं एल बी एम एच के चेयरमैन बर्नार्ड। ऑस्ट्रेलिया का कौन सा गेंदबाज अपने डेब्यू मैच में हैट्रिक लेने वाला दुनिया का पहला गेंदबाज बन गया है? तो वो है Nathan Ellis. Zoological survey of India की पहली महिला निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है धृति बनर्जी को। महाराष्ट्र राज्य का नया लोकायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो वो किया गया है वी एम कनाडे को। दिल्ली सरकार ने विधायकों के वेतन में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी वाले प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है? तो वो की है छियासठ परसेंट। सात अगस्त को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है राष्ट्रीय हथकरघा दिवस। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय के तहत खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग ने मरुस्थलीय क्षेत्रों में हरियाली को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया है? तो ये शुरू किया है प्रोजेक्ट बोल्ड। किस भारतीय पहलवान ने टोक्यो ओलंपिक में 57 केजी फ्रीस्टाइल वर्ग में रजत पदक जीत लिया है? तो वो है रवि कुमार दहिया। केंद्र सरकार ने क्रेडिट सुविधा देने वाली किस एजेंसी को बंद कर दिया है? तो ये कर दिया है राष्ट्रीय महिला कोष आर एम के। देश की किस कोरोना वैक्सीन निर्माता कंपनी को हंगरी देश में गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस प्रमाण पत्र मिला है? तो ये मिला है भारत बायोटेक को।
एशियन अमेरिकन एडवांसिंग जस्टिस संस्था के अनुसार अमेरिका में रहने वाले एशियाई मूल के नागरिकों में बोली जाने वाली भाषाओं में हिंदी को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो यह है फिफ्थ। मोटोजीपी इंडिया के लिए कंपनी ने किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है? तो इन्होंने चुना है जॉन अब्राहिम को। हिमाचल प्रदेश के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है राज सुभग को। उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री ने आईआईटी रुड़की द्वारा बनाए गए भूकंप के पूर्व चेतावनी वाले ऐप को लॉन्च किया है। इस ऐप का नाम क्या है? तो इस ऐप का नाम है उत्तराखंड भूकंप अलर्ट। केरल राज्य सरकार ने दिव्यांगों के लिए किस योजना का शुभारंभ किया है? तो इन्होंने किया है सहजीवम परियोजना। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी सार्क के महासचिव पाँच दिवसीय भारत दौरा पर आए हैं, उनका नाम क्या है? तो ये आए हैं ऐसला रुबान बेराकोन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज किस योजना की नौवीं किस्त जारी करेंगे? तो वह है किसान सम्मान निधि योजना। किस एयरलाइन कंपनी ने ओलंपिक में पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को पाँच वर्ष तक फ्री हवाई सफर देने की घोषणा की है? तो वो की है गो फर्स्ट ने। सरकार ने कैबिनेट सचिव राजीव गौबा के कार्यकाल को कितने दिनों के लिए बढ़ा दिया गया है? तो ये बढ़ाया एक वर्ष। उत्तराखंड सरकार ने किस महिला हॉकी खिलाड़ी को राज्य के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ये किया है वंदना कटारिया को। आज के दिन 9 अगस्त को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है विश्व आदिवासी दिवस। पूर्व रेलवे के महाप्रबंधक का पदभार किसने ग्रहण कर लिया है? तो ये ग्रहण कर लिया अरुण अरोड़ा ने। बॉलीवुड एवं टीवी जगत के प्रसिद्ध अभिनेता का तिरसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है अनुपम श्याम। ओलंपिक में जैवलिन थ्रो में भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीतने वाले एथलीट कौन बन गए हैं? तो ये जीता है नीरज चोपड़ा ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज किस योजना का उद्घाटन करेंगे? तो ये करेंगे उज्ज्वला योजना 2.0। स्काई ट्रैक्स की रिपोर्ट के मुताबिक मध्य एशिया में कोविड के दौरान बेहतर इंतजाम के लिए किस हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा माना गया है और उसे कोविड नाइन्टीन एयरपोर्ट उत्कृष्टता पुरस्कार भी मिला है? तो ये मिला है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को।
बीसीसीआई की जूनियर राष्ट्रीय चयन समिति के अध्यक्ष कौन बनने जा रहे हैं? तो ये बनने जा रहे हैं तमिलनाडु टीम के पूर्व कप्तान श्रीधरन शरत। किस ऑयल कंपनी ने मिस कॉल के जरिए नया एलपीजी कनेक्शन प्रदान करने की सुविधा प्रदान करने की घोषणा की है? तो ये की है इंडियन ऑयल ने। भारत के पूर्व हॉकी खिलाड़ी का 75 एज की उम्र में निधन हो गया, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था गोपाल बेंगरा। 10 अगस्त को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया जा रहा है? तो ये मनाया जा रहा है विश्व शेर दिवस। उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदलकर क्या रख दिया है? तो ये कर दिया है इन्होंने काकोरी ट्रेन एक्शन। ऑस्ट्रेलिया के किस पूर्व गेंदबाज को अफगानिस्तान क्रिकेट टीम का नया बॉलिंग कोच नियुक्त किया गया है? तो वो किया गया है शॉन टैट को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत को खाद्य तेल में आत्मनिर्भर बनाने के लिए किस मिशन का ऐलान किया है? तो ये किया है राष्ट्रीय खाद्य तेल mission, national mission on edible oil. भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा इंजन में खराबी के कारण किस उपग्रह का प्रक्षेपण ना नाकाम हो गया है? तो ये हो गया E O S G three उपग्रह का। बांग्लादेश के किस ऑलराउंडर को ICC player of the month award दिया गया है? तो ये दिया गया है साकिब अल हसन को। भारत ने स्वदेशी प्रौद्योगिकी वाली किस मिसाइल का ओडिशा के बालासोर तट पर सफल परीक्षण किया है? तो ये क्या है क्रूज मिसाइल का। कांग्रेस पार्टी ने किन सांसदों को राज्यसभा में अपना सचेतक नियुक्त किया है? तो ये किया है नासिर हुसैन छाया वर्मा को। इंग्लैंड का कौन सा बॉलर चोट के चलते इंडिया के साथ खेली जा रही टेस्ट सीरीज से बाहर हो गया है? तो यह है स्टुअर्ट ब्रॉड। राष्ट्रमंडल सचिवालय की ओर से जारी वैश्विक युवा विकास सूचकांक 2020 की रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसे प्राप्त हुआ है एक सौ बाईसवां। आज के दिन 12 अगस्त को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है world elephant day. British company House Fresh द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2020 में दुनिया भर में सबसे प्रदूषित देश कौन सा था? तो वो था बांग्लादेश। भारत के पहले फॉर्मूला वन ड्राइवर को नारायण कार्तिकेयन को किस कंपनी ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये बनाया जेके टायर ने। यश बैंक ने किसे अपना नया मुख्य सूचना अधिकारी नियुक्त किया है? तो वो क्या है महेश राममूर्ति को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी आज किस दिवस बैठक को संबोधित करेंगे? तो ये करेंगे भारतीय उद्योग परिसंघ की वार्षिक बैठक को।
लोकसभा में किस बिल को पास कर दिया गया है? आज उस बिल को राज्यसभा में पेश किया जाएगा, तो वो है ओबीसी आरक्षण संशोधन बिल। किस कंपनी ने अभिनेता राजकुमार राव को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ये किया है कैशफी को। कौन सा ऐप विश्व भर में सबसे ज़्यादा बार डाउनलोड किया जाने वाला ऐप बन गया है? तो वो है टिकटॉक। महावीर चक्र अवार्ड से सम्मानित एवं 1971 युद्ध में भाग लेने वाले किस पूर्व सैनिक का चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो ये है कमोडोर कासरगोड पटना शेट्टी गोपाल राव। भारतीय वायुसेना ने किस जगह दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control tower का निर्माण किया है? तो ये किया है लद्दाख के न्योमा में। दिग्गज फुटबॉलर लियोनल मेसी ने किस नए फुटबॉल क्लब के साथ दो साल के करार किया है? तो ये किया है पेरिस सेंट जर्मेन के साथ। भारतीय कुश्ती महासंघ ने टोक्यो ओलंपिक के दौरान अनुशासनहीनता के चलते किस महिला पहलवान को सस्पेंड कर दिया गया है? तो ये किया गया है विनेश फोगाट को।